किर्केट की सारी लेटेस न्यूज और अपडेट पाने के लिए भी सब्सक्राइब करें प्रिवियू की भी बात करेंगे तो फुरुत लेकर लास्ट अप पुरी वीडियो देखते रहें पुरी जानकारी मिलेगी इस वीडियो में दोस्तों अगर हम बात करें पागिस्तान टोर आफ साथ अफरीका जो कि इस दोरे पर पागिस्तान के सबसे पहले तीन टेस्ट मैच जो कि थ्रीश खेली जाएगी पागिस्तान वसे साथ अफरीका के बीच जो कि पहले टेस्ट मैच 26 दिसमबल 2018 वेडिनस दे से स्टार्ट होगा जो कि यह मैच सेंचुरियन के सूपर स्पोर्स पार्क के स्टेडियम में खेला जाएगा और यह मैच इंडिया टाइम के परदस्त मीडियम फास्ट बॉलर महमद अबास इंजिरी की वज़ा से पहला टेस्ट मैच नहीं खेल पाएंगे ऐसे में उनकी जगा पर पहला टेस्ट मैच में महमद आमिर को खिलाया जाएगा और यह बात कन्फरम है दोस्तों अगर हम बात की तो पाकिस्तान की टीम काफ देखने को मिलने वाला है पहला टेस्ट मैच तो बिना देरी के वेच लिए बात कर लेते हैं पहला टेस्ट मैच की प्लैंग 11 की कि वो कौन से पाकिस्तान के ग्यरा खिलाड़ी खेलेंगे साउथ अफरीका के खिलाफ है अगर हम बात करें ऑपनिंग बल्लेबाज की यानि क अगर हम बात के नंबर चार की तो नंबर चार पर हूँगे हारी सुहल पाकस्तान टीम के जब अर्दस्त मिडल और बेटसमेन जो कि यह भी काफी सांदार फॉमिट चल रहे हैं तो मैं इसके बाद नंबर पांस पर होँगा असदिसफीक पाकस्तान टीम के बहतरी इंटेस् अगर हम बात के नमबर 6 की तो नमबर 6 पर होंगे बाबाराजम पाकिस्तान टीम के जबरदस्त बल्लेबाज वह इसके बाद नमबर 7 पर होंगे पाकिस्तान टीम के विकट कीपर बैट समयन और कप्तान तरफराज अहमद अगर हम बात के नमबर आठ की तो नमबर आठ पर दो खिलाड़ों का नाम सामने आ रहा है जो की नमबर एक पर सादाप खान पागस्तान टीम के बहतरी नार जाउंडर इस्पिन बॉलिंग के साथ बेटिंग भी अच्छी खासी कर लेते हैं वह इसके बाद नमबर दो पर रहें पागस्तान टीम के जबर दस्ट स्पिनर यासिर साथ जो की इन दोनों में से किसी एक को खिलाए जाएगा अब अगर हम बात के नंबर 9 की तो नंबर 9 परोंगे पागिस्तान टीम के जबरदस्ट फास्ट बॉलर मुहम्मद आमिर जो की ये काफी सांदार फॉर्म में आ गए है वह इसके बाद नमबर 10 परोंग हासन अली अगर हम बात के नमबर 11 की तो नमबर 11 परोंग साहिन साह आफरीदी पागिस्तान टीम के जूनियर फास्ट बॉलर दोस्तो यही पागिस्तान टीम की पलेंग 11 जो किये 11 खिलाडी खेलते वे दिखायी दे सकते हैं पहले टेस्ट मैच में सौथ अफ्रीका के खिलाफ है दोस्तों आपके साफसे वह कौन से पाघस्तान के ग्यारा खिलने चाहिए कमेंट बॉक्समें अपने विचार अपने राय जरूर दे और आपके साफसे कौन से टिम जिय देगी पहले टेस्ट मैच